Hello everyone, ये छोटी सी वीडियो में लेके आया हूँ आप सभी की एक urgent query का answer करने के लिए आप मेंसे बहुत students ने अपने CSUS Face2 Portal पे अपनी preferences को submit तो कर दिया लेकिन submit करने के बाद भी start का option अभी भी आ रहा है तो आपका ये question है कि भाईया जैसे मैं अपनी preferences submit कर देता हूँ क्या उसके बाद मेरे पास कोई mail आती कि your preferences start successfully submitted तो नहीं guys ऐसे कोई mail आपके पास नहीं आती कई सारे students परिशान है कि इस preference पे अने submit पे तो क्लिक कर दिया लेकिन उसके बाद भी मेरे पास start का option आ रहा है तो क्या problem है ये तो guys ये कोई problem नहीं है आपने जब एक बार अपने preferences submit कर दी तो आप जैसे ही start पे क्लिक करेंगे आपने जो preferences submit करें वो आपको वहाँ पर दिख जाती है और अगर आप corrections करना चाहते हैं you can correct it लेकिन ये जो start का button है ये सिर्फ आपके साथ problem नहीं है ये सभी के portal पर शोग हो रहा है ये start का जो option आपको दिख रहा है अपने portal पर ये 9th August तक आपको दिखता रहेगा because 9th August तक आपके पास option है कि आप अपने preferences में changes कर जकते हैं तो 9th August के बाद आपकी जो preference sheet है ये automatically lock हो जाएगी आपके preferences तो अगर आपको start का option दिख रहा है घबराने का बिलकुल नहीं and also guys आप सभी को एक चीज में recommend करूँगा and that is कि बिलकुल last day तक का wait मत करेगा that is 7th August बेटर है कि आज शाम तक आप सभी अपनी preferences को submit करने because कई बार like पिछले साल ये face to portal पर देखा गया था कि last day पर बहुत सारा traffic आजाता है portal पे तो submit पर click नहीं हो रहा अगर submit पर click हो रहा है तो कई students को देखने को मिला था कि मेरी preferences अचानल से shuffle हो गई थी उपर नीचे हो गई थी तो मैं आप सभी को recommend करूँगा कि आप सभी try कीजिए कि आज शाम तक आप अपनी preferences जरूर submit कर दे last day का किसी को wait नहीं करना चाहिए so I hope guys आप सभी का ही जो इतना सरदर था ना यह start option क्यों आई जा रहा है I hope it is cleared now now also guys अगर आप सभी अपने आप preference sheet बना पा रहे हैं that is well and good कोई issue नहीं है लेकिन अगर आप अपने आप नहीं बना पारे समझ नियारा किस ordering में हम अपनी preferences को arrange करें तो इसके लिए आप हमारा सार्थी 2.2 most successful counseling program join कर सकते हैं इसके अंदर आप से कुछ details मांगी जाएंगे और उसके बाद आपको 2 घंडे के अंदर अंदर आपकी preference sheets आपको provide कर दे जाएंगे so link मैंने description में दे रखा है अगर problem आ रही है preference sheet बनाने में तो आप join कर सकते हैं now also guys कई सारे ऐसे लोग हैं जो emergency के packages भी निकाले जा रहे हैं 2000 रुपे, 3000 रुपे का emergency package so ये चीज नहीं है जो पहले price था वही price है तो इसमें कोई बढ़ातरी नहीं होएगी बस ये है कि आपको थोड़ा emergency basis पर extra support दे दिया जाएगा so अगर problem आ रही है preference sheet में you can enroll in सार्थी 2.0